हेलो दोस्तों, Motivational Tales में आज फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आज आपके सामने बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आई हूँ। आज की कहानी का टॉपिक है कीमत। एक शहर में बहुत ही ज्ञानी प्रतापी साधु महाराज आए हुए थे। बहुत से दीन दुखी परेशान लोग उनके पास उनकी कृपा दृष्टि पाने हेतु आने लगे। ऐसे ही एक दिन एक दुखी गरीब आदमी उनके पास आया और साधु महाराज से बोला, महाराज जी, मैं बहुत ही गरीब हूँ, मेरे ऊपर कर्ज भी है, मैं बहुत ही परेशान हूँ, मुझ पर कुछ कृपा करें। साधु महाराज ने उसको एक चमकीला नीले रंग का पत्थर दिया और कहा कि यह कीमती पत्थर है, जाओ जितनी कीमत लगवा सको लगवा लो। वो आदमी वहाँ से चला गया और उसे बेचने के इरादे से अपने जान पहचान वाले एक फल विक्रेता के पास गया और उस पत्थर को दिखाकर उसकी कीमत जाननी चाहिए। फल विक्रेता बोला, मुझे लगता है ये नीला शीशा है, महात्मा ने तुम्हें ऐसे ही दे दिया है। हाँ, ये सुंदर और चमकदार दिखता है, तुम मुझे दे दो, इसके मैं तुम्हें हजार रुपये दे दूंगा। वो आदमी निराश होकर अपने एक अन्य जान पहचान वाले के पास गया, जो कि एक बर्तनों का व्यापारी था। उसने उस व्यापारी को भी वह पत्थर दिखाया और उसे बेचने के लिए उसकी कीमत जाननी चाहिए। बर्तनों का व्यापारी बोला, यह पत्थर कोई विशेष रत्न है, मैं इसके तुम्हें दस हज़ार रुपये दे दूंगा। वह आदमी सोचने लगा कि इसकी कीमत और भी अधिक होगी। यह सोचकर वो वहाँ से चला गया। उस आदमी ने इस पत्थर को अब एक सोनार को दिखाया। सोनार ने उस पत्थर को ध्यान से देखा और बोला, ये काफ़ी कीमती है, ये तो इसके मैं तुम्हें एक लाख रुपए दे दूंगा। आदमी अब समझ गया था कि यह पत्थर वास्तव में बहुमूल्य है। उसने सोचा, क्यों ना मैं इसे हीरे के व्यापारी को दिखाऊं। यह सोचकर वो शहर के सबसे बड़े हीरे के व्यापारी के पास गया। उस हीरे के व्यापारी ने जब वो पत्थर देखा तो देखता ही रह गया। चौंकने वाले भाव उसके चेहरे पर दिखने लगे। उसने उस पत्थर को माथे से लगाया और पूछा, तुम ये कहाँ से लाए हो भाई? यह तो अमूल्य है। यदि मैं अपनी पूरी संपत्ति बेच दूं तो भी इसकी कीमत नहीं चुका सकता।
दोस्तों, इस कहानी से हमें यह जानने को मिलता है कि हम अपने आप को कैसे आंकते हैं। क्या हम वो हैं जो राय दूसरे हमारे बारे में बनाते हैं? सत्य तो ये है कि आप सब कुछ कर सकते हैं। आपकी लाइफ अमूल्य है। आपके जीवन का कोई मोल नहीं लगा सकता। कभी भी दूसरों के नेगेटिव कमेंट्स से आप अपने आप को कम मत आंकिए। एक कहावत ध्यान रखिए, आप जो कुछ भी सोच सकते हैं उसे आप प्राप्त भी कर सकते हैं। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी comment करके ज़रूर बताइएगा, Like करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पर नए हो तो subscribe करिएगा। Thanks for listening.